कृष्ण फ्रेंड, स्वागत है आपका Priyanka Creation Official में। आज हम छः नंबर लड्डू गोपाल की जन्माष्टमी स्पेशल ड्रेस बनाएँगे। इसे हमने बिना बुकरम के बनाया है और ये इसकी चोली है और ये बहुत आसान तरीके से बनाई गई है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए इस ड्रेस को बनाना स्टार्ट करते हैं। ड्रेस बनाने के लिए हमने अस्तर ले लिया है। इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों हमने दस दस इंच ली है। अब हम इसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से। पहले ही हमने एक बार फोल्ड किया, अब एक बार और फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पर इस तरीके से पाँच पाँच इंच पे निशान लगा देंगे और इस निशानों को मिला देंगे। यहाँ पे छोटा सा निशान कमर का लगा देंगे और यहाँ पे इसकी कटिंग कर देंगे। ये हमने कटिंग कर ली, ये कुछ इस तरीके से आएगा। एक तरह, एक साइड से और इस तरह से कटिंग कर देंगे। ये हमने कटिंग कर ली। अब हम इसकी इस तरह से इसकी लंबाई नापेंगे हम। इसकी लंबाई आ रही है चार इंच, तो हम पाँच इंच का नेट कट कर लेंगे, पाँच इंच चौड़ाई का। इस तरह से हमने पाँच इंच चौड़ाई का नेट कट कर लिया और इसकी लंबाई हमने जितना भी एडजस्ट में आ रहा था नेट में उतनी ही ले ली है। अब हम इसे इस तरह से रखेंगे और रख कर यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगाएंगे। पहले इधर साइड में सिलाई लगाएंगे, यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे इस तरह से और हम इसे इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पे प्लेट्स डाल लेंगे। पहले यहाँ पे इस तरह से प्लेट्स बनाएंगे एक साथ एक साथ। यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगाएंगे। ये हमें प्लेट्स बनानी है जी, एक सारी बनानी है। अब इस तरह से हम सारे में प्लेट्स बना लेंगे।
तब नेट ख़त्म होगा, हम दूसरा नेट इस तरह से इसमें ऐड कर देंगे। ये हमने यहाँ पे प्लेट्स बना ली। अब इस तरीके से इकसार करके इसे सिलाई लगाते हुए नीचे तक आएँगे और यहाँ पे प्लेटों को सेट करते हुए पूरे सर्किल पे इसे सिल देंगे इस तरीके से। अब जो एक्स्ट्रा नेट है इसे हम कट कर देंगे। ये हमने कट कर लिया। हम यहाँ पे टिश्यू रिबन लेंगे, इसे यहाँ पर हम इस तरह से सिल देंगे। इस तरह से रख लिया हमने, लॉक कर दिया पूरा। और यहाँ पे अब हम सिलाई लगा देंगे इस पर। नीचे हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना है और फिर फोल्ड करके इसमें सिल देना है। ऐसे ही हम इसके दूसरी साइड भी सिलेंगे। यहाँ पे भी हमें पहले से ही फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है इसे पूरे पे।
ये हमने सिल लिए। हमने यहाँ पे ये नेट ले ली। इसे हमने डबल फोल्ड कर लिया नेट को और उसके बाद इसे हम थोड़ा सा आगे से फोल्ड करके यहाँ पर सिलेंगे। पहले इसे लॉक कर देंगे और अब इसे इसे इधर के साइड साइड में किनारे किनारे पर सिलते जाएँगे इसके। अब हम इसे पहले जो एक्स्ट्रा जो धागे हैं इसे कट कर देंगे। अब यहाँ पर हम डोरी डालेंगे। डोरी डालकर इसे नेट को ऊपर की तरफ़ फोल्ड करेंगे इस तरीके से और एक बार और फोल्ड करके यहाँ पर सिल देंगे। हमने यहाँ पे सिल लिया। अब हम इसकी चोली बनाएँगे। चोली बनाने के लिए हमने नेट ले ली। इसकी लंबाई हमने लिए तेरह इंच, इसकी चौड़ाई हमने लिए पाँच इंच। अब हम इन दोनों नेट को अलग अलग करके इस तरीके से एक बार डबल फोल्ड करेंगे और इसे यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करके एक बार और फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इसके इधर कोने में सिलाई लगा देंगे। ऐसे हम दूसरा ही फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगाएँगे इसके ऊपर। ऐसे हम नीचे की तरफ़ भी सिलाई लगा लेंगे फोल्ड करके इसे और दूसरे पर भी ऐसे लगाएँगे सिलाई। अभी हम एक्स्ट्रा कट करके इसे यहाँ पर सीधा कर देंगे।
ये हमने सीधा कर दिया और अब इसे टिश्यू रिबन से लॉक कर देंगे। इस तरीके से इसे हम लॉक कर देंगे। ऐसे हम दूसरे वाले को भी लॉक करेंगे। यहाँ पे इसे एक के ऊपर एक रख के इसे यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। और अब इसमें यहाँ पे डोरी लगा देंगे हम इस तरीके से। हम ड्रेस को डेकोरेट करेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे ये लेस ली है। इसे हम ग्लू गन की हेल्प से यहाँ पे चिपका देंगे सारे में। कोने कोने पे चिपकाते जाएँगे। यहाँ पे हमने चिपका ली। हमने यहाँ पे ये चेन ले लिए। इसे हम स्टोन चेन बोलते हैं। इसे हम इस तरीके से यहाँ पर लगा देंगे। और ये फ्लावर है, इसे हम यहाँ पर इनके बीच बीच में लगा देंगे। अब यहाँ पर हम इन्हें चिपकाएँगे।
आप चाहें तो ग्लू गन से भी चिपका सकते हैं ना। अभी फ्लावर चिपका लेंगे। ये हमने यहाँ पे चिपका लिए। अब हम स्टोन लेंगे, इसे हम इधर उधर चिपका देंगे इसके। इसकी पगड़ी हम सेकंड पार्ट में बनाना बताएँगे। अब उसमें जाकर देख सकते हैं वहाँ पर। ये ड्रेस बनकर रेडी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ये पूरी ड्रेस बनकर रेडी है।